सो दोस्तों आप हमेशा देखते हो कि यार टीवी पे काफी अच्छे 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 आड्स आते स्पेक्स के बारे में ग्लासेस के बारे में जो कि यार आपको बताती है कि ब्लू काट या फिर अच्छे अच्छे होते हैं बैसिकली लेंस काट वागे अगर मैं आपको बता हो कि अगर जो भी आपका डिस्प्ले है जिस फोन में आप अभी ये वीडियो देख रहे हो तो उसमें क्या होता है तीन ही कंपोनेंस रहते हैं जिसके बज़े से आपको कलर दिखते हैं RGB अगर आपको बता होगा कि RGB लाइट रहती है जो कि red, blue, green so basically blue light जो रहती है वो आपके आखों के लिए harmful रहती है but basically means light तो light रहती है उसके ऊपर वो harmful कैसे क्या होगा means इतने तो अच्छे हम specs वगर पहनते हैं और basically इतने अच्छे हम mobile खरीते हैं so mobile company क्या हो उसका देहान ने रहती है so basically अगर मैं आपको बता हूँ कि जो कि blue light रहती है वो आपके आखों को नहीं वो आपके retina को damage कर देती है means आपके lens वागे पर कोई फरक नहीं बरता है वो सीधा आपके retina को damage करती है means आप सोच सकते हो कि यार वो blue light कितनी खतरना कि जो कि यह जो blue cut के lens है या फिर आप कह सकते हो जो कि computer glasses है यह उन्हें आप श्रक करते है so basically अगर आपको दिख रहा होगा यह green shade है जो कि anti-glare है और बात में यह मतलब अलग-अलग direction पे blue अगर एक color दिखता है so basically जब भी आप mobile के सामने आप जो भी artificial screen है उसके सामने अगर आप जब भी भी बैठते हो तो उसके अंदर से 3 lights निकलती है red, blue, green और blue light means second amount में निकलती है red के पहले और green के बाद में उस green सबसे ज़्यादा रहती है और बाद में red और blue means blue stand second but अगर आप देखते हो कि blue light काफी रहती है so इसके लिए computer glasses use करो ना कि ऐसे normal lenses use करो but जो कि आपके जो की phone अगर है आप कितना भी महेंगा TV लो 4K TV लो 4 लाग, 5 लाग का TV बट यार components same रहते है बस उनकी scaling छोटी हो जाती है nanometer और dot pitch वागर चोटी हो जाती है तो उसके वज़े से clarity बढ़ जाती है बस और कुछने है और जो भी phone में से जो भी lights निकलती है means यहार एक clear कर दू, radiation और rays में काफी difference है means radiation वह होती है, gamma radiation वह जो की uranium, plutonium उसके atom से निकलती है और rays जो की अलग होती है जो की light rays होती है, microwave होती है यह waves होती है, radiation अलग होती है जो की high frequency वाली waves होती है उन्हें radiation कहते है यह काफी misconception है कि इसके रडुयेशे, radiation यह रडिये के होती है तो आपको वो problem face में होता कि यार ज्यादा light आ रही है आपके आख में आपको ज्यादा irritation नहीं होता यही फाइदा है आप blue cut या फिर anti glare lenses लेने का इस इतना ही था अचकी वीडियो में अगर वीडियो अच्छी लगे हो तो like कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए अगर आपको जो जाओ तो keep watching मैं मिल दो आपसे अगली वीडियो में फिलाल के लिए बाबाई